हमारे साथ जुड़े गृह मंत्री श्री अमित शाह, सांसद श्री निशिकांत दुबे जी, गृह सचिव, chief of army staff, chief of air staff, DGP Jharkhand, DG NDRF, DG ITBP, स्थानीय प्रशासन के साथी, हमारे साथ जुड़े सभी बहादुर जवान, कमांडोज, पुलिसकर्मी, अन्य साथीगण, आप सबको नमस्कार। आपने तीन दिनों तक चौबीसों घंटे लगकर एक मुश्किल रेस्क्यू ऑपरेशन को पूरा किया और अनेक देशवासियों की जान बचाई है। पूरे देश ने आपके साहस को सराहा है। मैं इसे बाबा बैद्यनाथ जी की कृपा भी मानता हूं। हालांकि हमें दुख है कि कुछ साथियों का जीवन हम नहीं बचा पाए। अनेक साथी घायल भी हुए हैं। पीड़ित परिवारों के साथ हम सभी की पूरी संवेदना है। मैं सभी घायलों के जल्द स्वस्थ होने की कामना करता हूं। साथियों, जिसने भी इस ऑपरेशन को टीवी माध्यमों के देखा है वो हैरान था, परेशान था। आप सभी तो मौके पर थे। आपके लिए वो परिस्थितियां कितनी मुश्किल रही होगी, इसकी कल्पना की जा सकती है। लेकिन देश को गर्व है कि उसके पास हमारी थल सेना, हमारी वायु सेना, हमारे NDRF के जवान, ITBP के जवान और पुलिस बल के जवान के रूप में ऐसी कुशल फोर्स है जो देशवासियों को हर संकट से सुरक्षित बाहर निकालने का मादा रखती है। इस दुर्घटना और इस रेस्क्यू मिशन से अनेक सबक हमें भी मिले हैं। आपके अनुभव भविष्य में बहुत काम आने वाले हैं। मैं आप सभी से बात करने के लिए भी बहुत उत्सुक हूं, क्योंकि इस ऑपरेशन को मैं लगातार जुड़ा रहा दूर से और मैंने हर चीज का जायजा लेता रहा था। लेकिन आज मेरे लिए आवश्यक है कि आपके मुंह से इन सारी बातों को जानूं। आइए हम सबसे पहले NDRF के जाबाजों के पास हम चलते हैं। लेकिन एक बात तो कहूंगा, NDRF ने अपनी एक पहचान बनाई है और ये पहचान अपने परिश्रम से, अपने पुरुषार्थ से और अपने पराक्रम से बनाई है। और इसलिए NDRF हिंदुस्तान में जहां जहां भी है, उनके उनके इस परिश्रम और उसकी पहचान के लिए भी अभिनंदन के अधिकारी हैं। ये बहुत ही अच्छी बात है कि आप सभी ने तेजी से काम किया और बहुत ही कोऑर्डिनेटेड ढंग से किया, प्लानिंग करके किया। और मुझे बराबर है, जब पहली रा, रा, पहले दिन शाम को ही खबर आई, फिर ये खबर आई कि भाई हेलीकॉप्टर ले जाना कठिन है, क्योंकि हेलीकॉप्टर के का वाइब्रेशन है, उसकी जो हवा है, उसी से कहीं तार हिलने लग जाए, ट्रॉली में से लोग कहीं बाहर गिरने लग जाएं, तो हेलीकॉप्टर ले जाना के वो भी चिंता का विषय था। रात भर तो उसी की चर्चा चलती रही। लेकिन इन सब के बावजूद भी मैं देख रहा हूं कि जिस कोऑर्डिनेशन के साथ आप लोगों ने काम किया, और मैं समझता हूं कि इस तरह की आपदा में समय, रिस्पॉन्स टाइम एक बहुत महत्वपूर्ण फैक्टर होता है। आपकी तेजी ही ऐसे ऑपरेशन की सफलता या विफलता तय करती है। वर्दी पर लोगों की बहुत आस्था होती है। संकट में फंसे लोग जब भी आपको देखते हैं, चाहे एनडीएफ NDRF का यूनिफॉर्म भी अब परिचित हो गया है, आप लोगों का तो परिचित है ही है, तो उनको विश्वास हो जाता है कि अब उनकी जान सुरक्षित है। उनमें नई उम्मीद उम्मीद जग जाती है। आपकी उपस्थिति पर ही उम्मीद का, हौसले का काम यानी एक प्रकार से शुरू हो जाता है। वरिष्ठ नागरिकों और बच्चों का ऐसे समय में विशेष ध्यान रखना बहुत आवश्यक रहता है। और मुझे इस बात का संतोष है कि आपने अपने प्लानिंग में और ऑपरेशन की प्रक्रिया में इस बात को बहुत प्राथमिकता दी और बहुत अच्छे ढंग से उसको किया। आपकी ट्रेनिंग भी बहुत बेहतरीन है। एक प्रकार से इस फील्ड में पता चल गया कि कितनी बढ़िया ट्रेनिंग आपकी है और आप कितने साहसिक हैं और किस प्रकार से आप अपने आप को खपा देने के लिए तैयार होते हैं। हर अनुभव के साथ हम लोग भी देखते हैं कि आप लोग अपने आप को सशक्त करते जा रहे हैं। NDRF सहित तमाम बचाव दलों को आधुनिक विज्ञान, आधुनिक उपकरणों से लैस करना ये हमारी प्रतिबद्धता है। ये पूरा ऑपरेशन संवेदनशीलता, सूझबूझ और साहस का पर्याय रहा है। मैं इस दुर्घटना से बचकर आने वाले हर व्यक्ति को बधाई देता हूं कि आपने इतने बड़े हादसे के बाद भी सूझबूझ से काम लिया। मुझे बताया गया कि लोगों ने लटके लटके ही कई कई घंटे बिताए, रात भर सोए नहीं, फिर भी इस सारे ऑपरेशन में उनका धैर्य, उनकी हिम्मत, ये ऑपरेशन में बहुत बड़ी बात है। आप सभी अगर हिम्मत छोड़ देते सारे नागरिक, तो ये परिणाम शायद इतने सारे जवान लगने के बाद भी उसको नहीं ले पाते। तो इसलिए जो फंसे हुए नागरिक थे उनकी हिम्मत का भी बड़ा महत्व रहता है। आपने खुद को संभाला, लोगों को हिम्मत दी और बाकी का हमारी बचाव कर्मियों ने पूरा कर दिया। और मुझे खुशी की बात है कि वहां के नागरिक उस इलाके के, उन्होंने जिस प्रकार से चौबीसों घंटे रात रात रह करके सारी आप लोगों की मदद की, वहां जो भी कर सकते हैं करने का प्रयास किया, जो भी उनके पास समझ थी, साधन थे, लेकिन समर्पण बहुत बड़ा था इन नागरिकों का। ये सारे नागरिक भी अभिनंदन के अधिकारी हैं। देखिए, हाँ, इस आपदा ने एक बार फिर ये स्पष्ट कर दिया है कि जब भी देश में कोई संकट होता है तो हम सब मिलकर एक साथ जब उन संकट से मोर्चा लेते हैं और उस संकट से निकलकर दिखाते हैं। सबके प्रयास ने इस आपदा में भी बहुत बड़ी भूमिका निभाई है। मैं बाबा धाम के स्थानीय लोगों की भी प्रशंसा करूंगा कि जैसे उन्होंने इस प्रकार से पूरी मदद की है। एक बार फिर प्रभावित परिवारों के प्रति संवेदना व्यक्त करता हूं। सभी घायलों की जल्द से जल्द स्वास्थ्य लाभ की कामना करता हूं। और आप जो लोग इस ऑपरेशन में लगे थे, आप सबसे मेरा आग्रह है, क्योंकि इस प्रकार के ऑपरेशन, क्योंकि बाढ़ आना, बारिश होना, ये सबको आपको रोज का काम हो जाता है, लेकिन ऐसी घटनाएं बहुत रेयर होती हैं। इसके विषय में जो भी अनुभव है उसको बहुत ढंग से आप लिख लीजिए। एक प्रकार से आप मैनुअल बना सकते हैं और हमारे जितने फोर्सेस ने इसमें काम किया है, एक डॉक्यूमेंटेशन हो, ताकि आगे हमारे पास ट्रेनिंग का भी ये हिस्सा रहे कि ऐसे समय किन किन चैलेंजेस आती हैं, इन चैलेंजेस को हैंडल करने के लिए क्या क्या, क्योंकि मुझे अब पहले ही दिन जब शाम को मेरे पास आया कि साहब हेलीकॉप्टर ले जाना मुश्किल है क्योंकि तार इतनी वाइब्रेशन झेल ही नहीं पाएंगे, तो मैं स्वयं भी चिंता में था कि अब क्या रास्ता निकाला जाएगा। यानी एक एक ऐसे पड़ाव की आपको जानकारी है, आपने अनुभव किया है। जितना जल्दी अच्छे ढंग से डॉक्यूमेंटेशन करेंगे तो हमारी सभी व्यवस्थाओं को आगे ट्रेनिंग का उसका हम हिस्सा बना सकते हैं और इसका एक केस स्टडी के रूप में लगातार हम उपयोग कर सकते हैं, क्योंकि हमें अपने आप को भी लगातार सज्ज करना है।
बाकी तो वहाँ जो कमेटी बैठी है इस रोपवे का क्या हुआ वगैरह राज्य सरकार अपनी तरफ से करेगी, लेकिन हमें एक इंस्टीट्यूशन के रूप में पूरे देश में इन व्यवस्थाओं को विकसित करना है। मैं फिर एक बार आप लोगों के पराक्रम के लिए, आप लोगों के पुरुषार्थ के लिए, आपकी ये नागरिकों के प्रति जो संवेदना के साथ काम किया है, बहुत बहुत साधुवाद देता हूं। आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद।